नमस्कार दोस्तों, आज हम एक महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे जो अंतर्राष्ट्रीय रूप से महत्वपूर्ण है और हमारे लिए भी बहुत महत्व रखता है। भारत का एक पड़ोसी देश जिसका नाम है मालदीव, जो मेनलैंड इंडिया से लगभग 1200 किलोमीटर दूर है और लक्षद्वीप से 700 किलोमीटर की दूरी पर है। वहाँ एक कैंपेन चल रहा है जहाँ पर भारत मिलिट्री का विरोध हो रहा है, जो वहाँ पर प्रेजेंट है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मालदीव में इंडिया आउट कैंपेन क्यों चल रहा है और वहाँ की सरकार के द्वारा इसे समर्थन मिल रहा है या नहीं। इसके साथ साथ हम ये भी समझेंगे कि इसके क्या मायने हैं, कौन इसका समर्थन कर रहा है, भारत सरकार और मालदीव सरकार के क्या स्टेटमेंट है, सब जानेंगे। लेकिन सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये मुद्दा कैसे बना और कैसे ये कहानी शुरू हुई। आप यहाँ पर कुछ पिक्चर देख रहे हैं जिसमें लोग रेड टी शर्ट पहने हुए हैं जिन पर लिखा है इंडिया आउट। ये लोग बड़े जोर शोर से भारत का विरोध कर रहे हैं। आप यहाँ लिखी हेडलाइन देख सकते हैं, India out campaign in Maldives intensifies with Yameen backing. अब ये यामीन कौन है और ये कहाँ से लौट के आए हैं? आप मैप में देखिए मालदीव कहाँ है। प्रायद्वीप हमारा भारत जो तीन साइड से समुद्र से घिरा हुआ है। इसके दक्षिण में जब हम देखते हैं तो भारत के यूनियन टेरिटरी लक्षद्वीप के नज़दीक मालदीव स्थित है। मालदीव एक आइलैंड कंट्री है जिसके पास एक हज़ार से ज़्यादा छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, जिन्हें आप मैप में छोटी छोटी बूंदों के रूप में देख सकते हैं। चूँकि मालदीव भारत का निकटतम पड़ोसी है, यदि यहाँ कोई भारत का दुश्मन आकर बैठता है तो इंडिया के लिए मुसीबत बन सकता है। इस बात पर भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन पहले देखते हैं कि जो प्रोटेस्ट चल रहा है वो किस कारण से है और उसका नेतृत्व कौन कर रहा है। वर्तमान में मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोले हैं, जो भारत के सपोर्ट में है, और दूसरी ओर हैं अब्दुल्ला यामीन, जो 2013 से 18 तक राष्ट्रपति रह चुके हैं और ये पीपीएम पार्टी से बिलोंग करते हैं, जो प्रोग्रेसिव पार्टी ऑफ मालदीव्स है। यानी कि मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति Abdulla Yameen India out campaign चला रहे हैं और दूसरी तरफ है प्रेजेंट टाइम के राष्ट्रपति इब्राहिम सोले, जो भारत का सपोर्ट कर रहे हैं। इन दोनों राजनीतिक पार्टियों के बीच बहस का मुद्दा भारत बना हुआ है। जहां इब्राहिम सोले भारत समर्थित नीतियों के लिए जाने जाते हैं, वहीं अब्दुल्ला यामीन चीन समर्थित नीतियों के लिए जाने जाते हैं। मालदीव मुस्लिम बाहुल्य देश है, यहाँ सुन्नी मुस्लिम बहुतायत में है, जिसका फायदा यामीन उठा रहे हैं और वहां के नागरिकों को भारत के खिलाफ भड़का रहे हैं, यह कहते हुए कि मालदीव की कम्युनिटी और सिक्योरिटी खतरे में है इंडिया के कारण, क्योंकि इंडिया ने मालदीव पर अपनी सिक्योरिटी लगा रखी है और मालदीव पर नज़र रख रहा है भारत। आपको बताते चले 2010 और 2015 में भारत ने मालदीव को दो ध्रुव नाम के एयरक्राफ्ट गिफ्ट किए थे। भारत ने यह कहकर एयरक्राफ्ट गिफ्ट किए थे कि हम आपके अलग अलग आइलैंड पर रहने वाले लोगों की हेल्प करेंगे। चूँकि मालदीव एक हज़ार छोटे छोटे आइलैंड्स पर बसा हुआ है तो वहाँ कनेक्टिविटी का अभाव है। यदि मान लीजिए कोई व्यक्ति किसी आइलैंड पर बीमार हो गया तो ये हेलीकॉप्टर उस व्यक्ति को किसी नज़दीकी आइलैंड जहाँ अच्छा अस्पताल है या राजधानी माले तक ले जाने में सहायता करेगा। इसके अलावा ये समुद्री सर्विलांस का भी काम करता है। इसलिए अब्दुल्ला यामीन का कहना है कि आपने जो हेलीकॉप्टर माले को दिए हैं उसमें आपने अपने पायलट क्यों बिठा रखे हैं, जबकि हमारे पायलटों को इस चीज़ का अनुभव है और हमारे हेलीकॉप्टर ये काम वर्षों से करते आ रहे हैं। यामीन का कहना है ये हमारी मदद नहीं बल्कि आप हमारे देश की निगरानी कर रहे हैं। और दूसरी वजह विरोध करने की यह है कि एक बार हमारे पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने अपने भाषण में कहा होगा कि भारतीय जनता पार्टी मुस्लिम धर्म के लोगों का ध्यान नहीं रखती है, उनको नेगलेक्ट करती है, ऐसा जो भी बयान रहा हो। यामीन इस आंतरिक बात को लेकर वहाँ की जनता को जो मुस्लिम बाहुल है उन्हें भड़का रहे हैं, यह कहते हुए कि जो पार्टी अपने यहाँ के मुस्लिम पब्लिक का ध्यान नहीं रख सकती है वह हमारे देश जो पूर्णतः मुस्लिम है उसका समर्थन कैसे कर सकती है। इस तरह वहाँ धार्मिक मुद्दा भी भड़काया जा रहा है। और तीसरी वजह विरोध करने की यह है कि यामीन ने किसी इंटरव्यू में कहा, जब मुझ पर अरबों रुपए गबन करने का आरोप लगा था तब मुझे 2018 में पद से हटते ही जेल में डाल दिया गया था। उस समय भारत ने मुझे जेल जाने से क्यों नहीं बचाया था। इस तरह यामीन पाँच सालों तक जेल में रहे और जेल से वापस आकर यामीन ने यह कैंपेन चलाना शुरू कर दिया। तो यही कुछ कारण है जिस वजह से मालदीव में इंडिया आउट का कैंपेन चल रहा है। आशा करते हैं मित्रों आपको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।